Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएँ।
दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर गुरुवार शाम से ही हजारों यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बैगेज हैंडलिंग सिस्टम खराब हो जाने की वजह से यहां पैसेंजरों को उनका लगेज नहीं सौंपा जा सका है। सूचना मिलने तक एयरपोर्ट बैगेज हैंडलिंग सिस्टम को ठीक करने और परेशान यात्रियों को मदद पहुंचाने का काम जारी था। सिस्टम खराब हो जाने से हजारों यात्रियों को उनके बैग नहीं मिल सके। इससे यात्रियों के बीच अपने सामान ढूंढने को काफी अफरा तफरी मची रही। विस्तारा एयरलाइंस ने अपने यात्रियों को इस दिक्कत की जानकारी दी है। विस्तारा ने ट्वीट कर कहा कि दिल्ली एयरपोर्ट baggage handling system में दिक्कतों की वजह से आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। कई एयरलाइंस के हजारों बैग पर इसका प्रभाव पड़ा है और उन्हें सही फ्लाइट पर नहीं चढ़ाया जा सका है। विस्तारा ने कहा कि एयरलाइंस दिल्ली एयरपोर्ट के प्रशासन के साथ मिलकर इस समस्या को दूर करने पर काम कर रही है। वहीं Delhi international airport limited DIAL के प्रवक्ता का बयान आया है कि इस समय हॉलिडे वीकेंड चल रहा है, इसी वजह से बैगेज में खतरनाक चीज़ों की संख्या बढ़ जाती है। इसमें पावर बैंक और लाइटर जैसे खतरनाक चीज़ें शामिल हैं। वर्तमान में इसमें तीस प्रतिशत तक इजाफा देखा गया है, जिसकी वजह से बैगेज जांच प्रभावित हुई है। हमें संदिग्ध सामान वाले बैग को मैनुअली चेक करना पड़ रहा है, इस वजह से देर हो रही है। बनना था स्मार्ट सिस्टम, हो गया फेल। करीब दो साल पहले इंदिरा गांधी एयरपोर्ट पर स्मार्ट बैगेज हैंडलिंग सिस्टम लगाने का दावा किया गया था। कहा गया था कि इस सिस्टम से हर घंटे ग्यारह हजार तीन सौ बैग हैंडल किए जाएंगे। सिस्टम जर्मनी से लाया जाना था। इसमें एक सौ अड़सठ चेक इन डेस्क बनने थे और भारी लगेज के लिए पाँच डेस्क बनाए जाने थे। इसके अलावा इस सिस्टम में अट्ठाईस एक्स रे स्टेशन भी बनाए जाने थे। दावा किया गया था कि इससे यात्रियों का काफी समय बचेगा और उन्हें बैग गुम होने या लेट होने जैसी परेशानी से नहीं जूझना पड़ेगा। आईजीआई एयरपोर्ट से हर रोज करीब एक लाख लोग सफर करते हैं, जिसमें बड़ी संख्या में विदेशी भी होते हैं। आपको बता दें कि हाल ही में एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के एक सर्वे में दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को वर्ल्ड का नंबर वन एयरपोर्ट चुना गया है। एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल ने सर्वे के बाद आईजीआई एयरपोर्ट पर एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी एसक्यू को विश्व भर के अन्य एयरपोर्ट से बेहतर पाया है। इसके बाद एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड्स 2017 कैटेगरी में इस हवाई अड्डे को दुनिया में नंबर एक का अवार्ड दिया गया है। 2014 और 2015 में भी यह एयरपोर्ट सर्वश्रेष्ठ रैंक हासिल कर चुका है। 2006 में इस एयरपोर्ट की दुनिया में एक सौ इक्कीसवीं रैंक हुआ करती थी। तभी से लगातार सर्विस में सुधार की कोशिशें शुरू हुईं। लगातार सुधारों का ही नतीजा है कि इस एयरपोर्ट एक सौ एक रैंक से उछलकर दुनिया में नंबर एक रैंक पर पहुंच गया।
एशिया में यह एयरपोर्ट सातवां सबसे व्यस्त हवाई अड्डा है। यहाँ 2017 के दौरान 6.3 करोड़ यात्रियों ने उड़ान भरी। हालांकि गुरुवार शाम को लगेज हैंडलिंग सिस्टम में आई खराबी से इस एयरपोर्ट की इमेज को धक्का पहुंचा है।